Hi beautiful angels, welcome to the divine family. Radhe Radhe, जय श्री कृष्णा। I hope आप सब लोग अच्छे होंगे, खुश होंगे, मज़े में होंगे। तो ये रीडिंग होने वाली है आप लोगों के नेक्स्ट थ्री मंथ की करियर के लिए। तो करियर के लिए आप लोगों की कैसी रहेंगी एनर्जीज वो हम लोग चेक करेंगे। और यहाँ पर है मेरे पास तीन कार्ड्स, तीन ऑरेकल मैसेजेस और है क्रिस्टल्स, तो आप चूज कर सकते हो। तो फर्स्ट वन है यहाँ पर मेरे पास डालमेशन जैस्पर, और आप चूज कर सकते हो इन्वेस्ट कार्ड को। नेक्स्ट है मेरे पास बैकअप प्लान, या फिर आप चूज कर सकते हो इस ब्यूटीफुल लैपिस लजूली क्रिस्टल को। थर्ड वन है यहाँ पर डोनेट, या फिर आप चूज कर सकते हो इस स्नो फ्लेक जैस्पर को। और एक से ज्यादा भी आप पाइल्स को चूज कर सकते हो। तो मैं आपको मिलती हूँ आपके गिवन टाइम स्टैम्प पर। हाय पाइल वन, तो अगर आपने इस डालमेशन क्रिस्टल को चूज किया है या फिर चूज किया था आपने कार्ड को इन्वेस्ट मैसेज को, तो देख लेते हैं आपके आने वाले तीन महीने। तो ये आपके, जब भी आप इस रीडिंग को देख रहे हो तो ये होगा आपका फर्स्ट मंथ, ये होगा आपका सेकंड मंथ और यहाँ पर है आपका थर्ड मंथ। तो देख लेते हैं जब भी आप रीडिंग देख रहे हो उस मंथ में, एक तो आपको मैसेज है इन्वेस्ट, तो इन्वेस्ट मनी हो सकती है, आप इन्वेस्ट करना चाह रहे हो या आपको करने की ज़रूरत है, या टाइम और एनर्जी हो सकती है आपको किसी नए काम में या कुछ स्टार्ट करना चाहते हो तो उसमें हो सकता है कि आपको टाइम एंड एनर्जी, अपनी एफर्ट्स को, हार्ड वर्क को इन्वेस्ट करने की ज़रूरत है अगर आप सक्सेस देखना चाहते हैं अपने करियर के प्लेस पर। तो हम लोग ये रीडिंग कर रहे हैं, पहले मैं बता दूं कि ये रीडिंग है नेक्स्ट थ्री मंथ्स में आपके करियर की क्या एनर्जी है पाइल वन, वो देखेंगे। तो पहले महीने में आपसे ये इन्वेस्ट करने की आपको कुछ ना कुछ ज़रूरत है, जैसे मैंने बात की है। यहाँ पर है बिटर स्वीट, तो अगर आपने काफ़ी सारी एफर्ट की किसी फील्ड में तो आपको वो रिजल्ट नहीं मिले हैं, तो कहीं ना कहीं यहाँ पे आप एक एक जोन में चले गए हो जहाँ पे आप कहीं ना कहीं हैप्पी नहीं हो चीज़ों को लेकर, अपने करियर को लेकर। और ये भी हो सकता है कि इमोशनली शायद आप किसी दर्द में या पेन में हो, जिस वजह से आपको ये अपने आप को एक्सप्रेस करना, you know express करना कहीं ना कहीं भूल गए हो। ये है थ्रोट चक्रा का कार्ड, कहीं ना कहीं अपने आप को एक रूम में, एक जोन में आपने बंद कर लिया है अपने आप को, क्योंकि आप शायद लोग आपको समझ नहीं पाते हैं, आपको साथ आपका आपका साथ नहीं देते हैं, आप कंफर्टेबल नहीं हो क्योंकि आपको उतनी ज़्यादा सपोर्ट नहीं मिलती है। तो इस वजह से आप इस जोन में हो शायद। तो यहाँ पर आपको कहा जा रहा है या आपको अपने आप को एक्सप्रेस करने की ज़रूरत है किसी न किसी रूप में, चाहे वो आप कम्युनिकेट करें you know motivational video बनाकर या फिर आप स्पिरिचुअल वीडियोस बनाकर या टैरो रीडर हो सकते हो। यहाँ पर कम्युनिकेशन अपने आप को एक्सप्रेस करना वो काम हो सकता है जो आपको कहा जा रहा है। ये आपके किसी न किसी तरह की पैशन से रिलेटेड सिंगिंग डांसिंग उस तरह से भी आप अपने आप को एक्सप्रेस कर सकते हो। तो सेल्फ एक्सप्रेशन यहाँ पे ज़रूरी है। वो सेल्फ एक्सप्रेशन आपको अपने एक्सपीरियंसेस से रिलेटेड भी हो सकता है कि आपको अपने एक्सपीरियंसेस को यहाँ पर शेयर करना है और दूसरों को हील करना है। उस वजह से आप अपने आप को तो हील कर पाओगे और काफ़ी सारी विजडम जो यहाँ पे मैं देख पा रही हूँ और यहाँ पे आपके दो बर्ड्स यहाँ पर भी हैं, एंजल्स और यहाँ पर भी हैं, जो ये दिखा रहे हैं कि काफ़ी सारे आपको आइडियाज़ और मोटिवेशन आपकी एंजल्स आपको दे रही हैं और साथ में हीलिंग है यहाँ पर। तो जब भी आप इमोशनली जब आप अपने आप को एक्सप्रेस करोगे किसी न किसी रूप में, अपने पैशन के थ्रू, अपनी क्रिएटिविटी के थ्रू, अपने वर्ड्स के थ्रू, गाइडेंस के थ्रू, अपने एक्सपीरियंसेस को, तो आपकी तो हीलिंग होगी होगी। आप दुनिया में भी काफ़ी नाम कमा सकते हो और साथ में आप you know लोगों को भी हील कर सकते हो, उनकी हीलिंग प्रोसेस में, उनके कॉन्शियसनेस प्रोसेस में, उनकी अवेकनिंग में, उनकी स्पिरिचुअली ग्रोथ में आप काफ़ी हेल्प कर सकते हो। तो यहाँ पर है किसी को ऑनलाइन सक्सेस मिलनी कि किसी ने अपने आप को एक्सप्रेस किया है, तो आप वर्ल्ड से ऑनलाइन या किसी न किसी तरह से आप जुड़ रहे हो, कनेक्ट हो रहे हो, जो आपके लिए तो बहुत हीलिंग होगा ही अपने आप को एक्सप्रेस करना। समटाइम हम लोग वहाँ पे एक्सप्रेस करते हैं जहाँ पर लोग रेडी नहीं होते हम लोगों को सुनने के लिए या समझते नहीं हैं, लेकिन हम लोग राइट प्लेस पे अपने आप को एक्सप्रेस नहीं करते हैं जहाँ पर लोगों को ज़रूरत होती है। तो कहीं ना कहीं आपको वो सोर्स ढूंढना है जहाँ पर आप अपने आप को एक्सप्रेस कर सकें और लोगों के साथ कनेक्ट कर सकें, जो you know आपको uh, आपके काम को अप्रिशिएट किया जाएगा फॉर श्योर। तो यहाँ पे शायद आपको अपने क्रिएटिविटी पर, अपने सेल्फ एक्सप्रेशन पर इन्वेस्ट करने की ज़रूरत है। तो देख लेते हैं और क्या फर्स्ट मंथ के लिए आप लोगों के लिए गाइडेंस है। यहाँ पर वॉयेज ऑफ द हार्ट जो ये दिखा रहा है, love flows through you and to you. यहाँ पे काफ़ी सारी इमोशनली, इमोशन से लेके अगेन काफ़ी लाइफ आपकी टर्बुलेंस में रही है, अप डाउन रहे हैं काफ़ी।
इसीलिए आपके पास बहुत सारे हार्ट से रिलेटेड जो है इमोशन से रिलेटेड एक्सपीरियंसेस हैं। हीलर हो सकते हो आप, हील कर सकते हो किसी ना किसी रूप में अपने वर्ड से, अपनी गाइडेंस से, अपने सेल्फ एक्सप्रेशन से। तो कहीं ना कहीं ये जो काम भी है या ये जो पैशन है या क्रिएटिविटी है आपके दिल के बहुत करीब है, आपकी आप हार्ट को भी अपने हील करोगे तो ये भी आपके लिए गाइडेंस है कि आपको ये इन्वेस्ट करने के लिए बोला जा रहा है किसी ना किसी रूप में जो आप अपने आप को हील भी कर सकें और आप सक्सेस भी पा सकें, अबंडेंस भी क्रिएट कर सकें। तो एक द वर्ल्ड कार्ड जो होता है वो अपनी ट्रू सेल्फ, ऑथेंटिक सेल्फ को भी you know सामने लेके आना, वो भी ये कहीं ना कहीं दिखाता है। तो आपको कहीं ना कहीं अपनी ट्रू ऑथेंटिक सेल्फ है, लोगों की जजमेंट, लोगों की ओपिनियन से मत इफेक्ट होइए, जो आप जो करना चाहते हैं उसको कीजिए, जो आपके दिल के करीब है, जो आपके दिल को अच्छा लगता है करना, उसके ऊपर आप फोकस कीजिए, क्योंकि आपको सक्सेस ज़रूर मिलेगी और हीलिंग भी है उसमें। You know, कहीं ना कहीं जब हम लोग अप्रिशिएट करते हैं लोग आपके काम को, तब भी वो भी बहुत ज़्यादा हीलिंग होता है, क्योंकि हम लोगों को रिसीव नहीं करनी आती अप्रिसिएशन, और साथ में आ, कहीं ना कहीं आप उस you know then जो भी कुछ हुआ पास्ट में उससे आप बाहर निकल आओगे जब आपको अप्रिशिएट किया जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं यहाँ पे ब्लेसिंग्स। तो ब्लेसिंग्स आ रही हैं आपके लिए सेकंड मंथ में। ब्लेसिंग्स है यहाँ पर एक कॉन्फिडेंट, एक कॉन्फिडेंट, एक लीडर, एक you know progress करते हुए सक्सेस, एक बैलेंस क्रिएट करते हुए अपनी लाइफ में ये ब्लेसिंग्स होगी आपके लिए कि आपको जैसे जैसे आप आगे बढ़ोगे आपको और ज़्यादा कॉन्फिडेंस, विजडम से कनेक्ट करोगे, एक बैलेंस क्रिएट कर पाओगे। और ये बैलेंस यिन एंड यांग की एनर्जी भी हो सकती है। तो अगर आप you know बहुत ज़्यादा फेमिनाइन एनर्जी में रहे, यहाँ पे बहुत सारी फेमिनाइन एनर्जी है तो लास्ट मंथ में, तो यहाँ पर है मस्कुलाइन एनर्जी आपको दी जा रही है, मस्कुलाइन का बैलेंस दिया जा रहा है, जिससे आप जो भी करना चाहते हो, जो भी आपके आइडियाज होंगे, जो भी आप विजडम है आपके पास, जो भी आप किसी तरह से भी एक्शन लेना चाहते हो इस म्यूजिशियन की, म्यूजिशियन के लिए है, यहाँ पर उसको वो चैनल कर पाता है एनर्जी को, लेकिन उसके लिए उसको एक्शन भी लेना पड़ता है, यानी कि कहीं ना कहीं मस्कुलाइन पावर की भी जरूरत होती है, वो आपको ब्लेसिंग्स के रूप में इस सेकेंड मंथ में मिलेगी। यहाँ पर है नाइन ऑफ वांड्स जो ये दिखा रहा है कि अगर आपने ये अपने आप को स्टक फील आए फील किया या किसी पर्सन की वजह से आपने फील किया कि उस वजह से आप स्टक हो, किसी सिचुएशन में स्टक हो या मेंटली आप स्टक थे, उसमें से आप बड़ी अच्छे से निकल आ रहे हो। यहाँ पर आपको मैनिफेस्टेशन पावर, सारे टूल्स, हाई वाइब्रेशन, और मस्कुलाइन पावर दी जा रही है ताकि आप जो भी अपने ड्रीम्स मैनिफेस्ट करना चाहते हो, जो जिस तरह की भी ग्रोथ या सक्सेस मैनिफेस्ट करना चाहते हो, उसके लिए आप एक्शन ले पाओ। ये ब्लेसिंग्स होंगी आपके लिए आने वाले मंथ के लिए। तो ये ब्लेसिंग्स चाहे वो इस काम के लिए जो आप स्टार्ट करोगे, इन्वेस्ट करोगे जहाँ पर, या जो भी जहाँ पर भी आप आगे बढ़ना चाहते हैं, या जिस तरह का भी आप या राइट नाउ अगर आप किसी भी करियर में हैं ऑलरेडी, उसमें हो सकता है कि आप ऐसी सिचुएशन में हो सकते हो जहाँ पे आपको प्रमोशन नहीं मिल रही है, आपका कॉन्फिडेंट नहीं रहे हो आप, तो आगे नहीं बढ़ पा रहे हो, ग्रोथ और प्रोग्रेस नहीं देख पा रहे हो। तो यहाँ पे अगर आप कुछ मैनिफेस्टेशन टेक्निक्स भी अपनाएँ और यहाँ पर आपको कॉन्फिडेंस और हाई वाइब्रेशन दी जाएगी ताकि आप ये अचीव कर सकें। चलते हैं और क्या मैसेजेस हैं आप लोगों के लिए। यहाँ पे है ग्राउंडिंग। ग्राउंडिंग यानी कि अर्थ एनर्जी से कनेक्ट करना। आपको करना क्या है उसके लिए एक्सप्लोर करना, you know, go deep, explore your roots. एक तो ग्राउंडिंग जो है ना आपको इमोशनली, मेंटली, फिजिकली जो है ना हील करती है आपको ग्राउंडिंग करने से, नेचर में जाने से, आइसोलेट करने से, मेडिटेट करने से। तो आप, और यहाँ पे आपको आपकी इंट्यूशन से भी कनेक्ट करती है, जो आपको गाइड करती है कि आपको you know कौन सा रास्ता अपनाना है, क्लैरिटी लेके आती है आपके पाथ के लिए, इसलिए भी ग्राउंडिंग की ज़रूरत होती है। और साथ में यहाँ पर जितना आप you know अपने ऊपर काम करोगे अकेले में आइसोलेट करके, उतना ही आपको uh, ये पॉजिटिव एनर्जी में रहोगे इस महीने में, और आप you know progress वाली वो ब्लेसिंग से कनेक्ट कर पाओगे और इस हाई वाइब्रेशन से कनेक्ट कर पाओगे, यानी कि आइडियाज आपको मिलते रहेंगे। चलते हैं अब थर्ड मंथ में। थर्ड मंथ की आपकी एनर्जी है सेव मनी। तो यहाँ पर कहीं ना कहीं हो सकता है आपकी मनी काफ़ी सारी यहाँ पे जिस तरह से ये दिख रहा है, मैजिशियन का कार्ड है यहाँ पर, तो यहाँ पर वर्ल्ड का कार्ड है, तो इस तरह से शायद आपकी बहुत सारी मनी, क्योंकि यहाँ पे एम्प्रेस का कार्ड भी है, तो थर्ड मंथ में बहुत सारी अबंडेंस आपके लिए वेट कर रही है। तो ये अबंडेंस जो है आपको एक तो होता है ना कि कहीं ना कहीं इनहेरिटेंस भी हो सकती है, लेकिन हमारे पास है एम्प्रेस का कार्ड जो वो खुद क्रिएट करती है अबंडेंस को। तो यहाँ पर आप मनी को सेव कर पाओगे, या अगर आपके मनी का फ्लो आ रहा है तो ये मैसेज आपके लिए हो सकता है। अगर आप बहुत ज़्यादा खर्चा करते हो या you know shopping ज़्यादा करते हो, तो यहाँ पर आप मनी को सेव करने का आपके लिए कईयों के लिए गाइडेंस हो सकती है, सजेशन हो सकता है, और कहीं आप लोग देख पाओगे कि आपके अकाउंट में जो है मनी सेव होनी शुरू हो गई है। यहाँ पर है फॉरगिवनेस, तो कहीं ना कहीं अगर आप जहाँ पर भी आप काम कर रहे हो वहाँ पे हो सकता है, या पर्सनल फैमिली रिलेशनशिप में हो सकता है कि आपको फॉरगिव करने की ज़रूरत है। उस फॉरगिवनेस से आप एक तरह की स्टक एनर्जी जो आपके मनी और आपके बीच में आ रही थी, उसको आप रिलीज़ करने वाले हो, उन ब्लॉकेजेस को रिलीज़ करने वाले हो, क्योंकि यहाँ पे भी सिक्स ऑफ़ सोर्ड्स की वॉकिंग अवे की जो आपकी ब्लॉकेजेस हैं या स्टक एनर्जी है, उससे वॉक अवे करना या उन लोगों की एनर्जी से वॉक अवे करना जो कहीं ना कहीं नेगेटिव एनर्जी को आपके उसमें क्रिएट करते हैं मेंटली इमोशनली उस वजह से आप अट्रैक्ट नहीं कर पाते जो आप अब डिज़र्व करते हो या जितनी आप मेहनत करते हो। तो यहाँ पर अगर आपके कहीं ना कहीं इमोशनल लेवल पर या मेंटल लेवल पर किसी को फॉरगिव करना है, वो फॉरगिव कीजिए, आप करोगे, रिलीज़ करोगे उस एनर्जी को, जिस वजह से आप ये क्लेम कर पाओगे अपनी पावर को यहाँ पर द एम्प्रेंस. समटाइम होता है ना कि वर्क प्लेस पे ये है तो ओके मुझे समझ में आ गया कि मुझे क्या करना है, क्योंकि यहाँ पे मजिशियन का कार्ड था, यहाँ पे वर्ल्ड का मुझे समझ में आ गया है, मुझे बस उस उस जॉब को रिलीज़ करना है, उन लोगों को रिलीज़ करना है, फॉरगिव करना है, और मुझे अपने बारे में सोचना है कि मुझे क्या करना है, और खुद ही वो you know अपने बॉस बन के ये अबंडेंस क्रिएट करनी है, ये you know अपनी पावर अपने हाथों में लेकर उस पावर का यूज़ करना है, उस अबंडेंस को क्रिएट करना है। तो जो एम्प्रेस होती है ना ही अपने बच्चों परिवार को के लिए बहुत ज़्यादा लविंग और केयरिंग होती है, नर्चरिंग होती है, और साथ में अपने प्रोजेक्ट उसके जो काम होता है उसका, उसको भी बहुत अच्छे से नर्चर करती है। उसको पता होता है कि किस तरह से हैंडल करना है, किस तरह से अपनी पावर को, इस अबंडेंट पावर को यूज़ करना है, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा बैलेंस्ड सन और मून की एनर्जी को बहुत अच्छे से बैलेंस्ड और समझती है, और उसके बहुत you know परिपक्व होती है, <laughs> मेच्योर होती है, किस तरह से उस एनर्जी को, उस पावर को अपने उसके लिए अबंडेंस को क्रिएट करने के लिए यूज़ करती है। यहाँ पर है कि आप अपने ही जो भी काम करोगे, कईयों के लिए ये मूविंग भी हो सकती है कि एक जॉब से आप दूसरी जॉब मूव कर रहे हो, किसी दूसरी सिटी में मूव कर रहे हो जहाँ पर आपको जॉब मिल रही है, जो आपके लिए बहुत ज़्यादा सक्सेस और अबंडेंस क्रिएट कर सकती है। और कई लोग ये किसी रिश्ते से भी मूव ऑन कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे फॉरगिवनेस है, यहाँ पे सिक्स ऑफ सोर्ड्स मूविंग का कार्ड है। तो you know अपने आप को यहाँ पर इंडिपेंडेंट बनाना, अपनी पावर को बैक लेना और you know खुद की लाइफ को अपने, अपने आप की खुद लाइफ के एम्प्रेस बनना। और देख लेते हैं आप लोगों के लिए। तो यहाँ पर अगर काफ़ी देर से, अगर तो ये स्लो डाउन वर्ड है, यानी कि आप एक्शन लोगे किसी ना किसी तरह का इस महीने में, जो शायद आप एक्शन काफ़ी देर से लेना चाहते थे, चाहे वो एम्प्रेंस है अपनी पावर को बैक लेना, या फिर ये सिक्स ऑफ सोर्ड्स की you know action लेना कि हाँ मुझे काफ़ी देर से इस ड्रीम जॉब की वेट थी और मुझे वो मिल रही है और उस, उसकी वजह से जब आपको वो मिल जाएगी तो आप ईजिली फॉरगिव करके आगे निकल जाओगे मूव ऑन कर जाओगे और उस जॉब को, के साथ कनेक्ट कर पाओगे जो आपको और भी ज़्यादा you know divinely आपको गाइडेंस यहाँ पर मिलेगी। कि आपके लिए ये जॉब है तो यहाँ you can overcome anything so यहाँ पर जो भी आपकी मुश्किलें चल रही थी, यहाँ पर नाइन ऑफ़ वांड्स वाली दिख रही है मुझे, यहाँ पे सिक्स ऑफ़ सोर्ड्स वाली तो ये सारी मेंटल टेंशन और वो सब कुछ उससे आप बाहर निकल रहे हैं इस मंथ में। तो ये थी आप लोगों के लिए reading pile one thank you thank you thank you so much for watching और प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें मेरे चैनल को और कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएँ कि आपको ये रीडिंग कैसी लगी है। Thank you thank you thank you so much for watching and bye for now hi pile two तो अगर आपने इस पाइल को चूज़ किया है या बैकअप प्लान कार्ड को चूज़ किया है, या फिर आपने लेपज लजूली को चूज़ किया है तो देख लेते हैं आपकी रीडिंग आने वाले तीन महीने में करियर की एनर्जी क्या है आप लोगों की, ये देखेंगे हम लोग। तो सबसे पहले है यहाँ पर बैकअप प्लान और सिक्स मंथ और जॉब ये तीन जो मैसेजेस हैं वो किसी भी सीक्वेंस में काम कर सकते हैं या एवरी मंथ के लिए ये हो सकते हैं। मैंने ये जो कार्ड निकाले हैं यहाँ पर, ये है फ़र्स्ट मंथ की एनर्जी ये है सेकंड मंथ की और थर्ड मंथ की, जब भी आप इस रीडिंग को देख रहे हो। तो यहाँ पे पहला कार्ड है इम्पेशंस बैकअप प्लान तो कहीं ना कहीं आपको किसी बैकअप प्लान पे काम करना आपने शुरू कर दिया है ऑलरेडी क्योंकि ये उसी महीने की है जब आप इस वॉच कर रहे हो। तो या तो आप बैकअप प्लान पे काम करना शुरू कर दिया है या आपको कोई बैकअप प्लान पकड़ने की ज़रूरत है। यहाँ पर अगर आप इम्पेशंस हो रहे हो किसी चीज़ के लिए जो आपको बहुत बर्डन कर रही है, माने कि अगर आपने कोई काम शुरू किया, वो उस तरह से नहीं चल रहा जैसे से आपने एक्सपेक्ट किया था, उस वजह से आप इम्पेशंस हो रहे हो, या फिर कोई काम चल रहा था बहुत अच्छे से, लेकिन चलते चलते उसमें कहीं ना कहीं रुकावट आ गई, ब्लॉकेजेस आ गए, उस वजह से आप कहीं ना कहीं इम्पेशंस हो रहे हो तो वो वो एनर्जी आपको रिलीज़ करने की ज़रूरत है। कहीं ना कहीं आपको रोका जा रहा है कि आप इसकी बजाय या कोई और सेकंड काम हो सकता है आपका, वहाँ पे आपको शुरू करने की ज़रूरत है, या फिर आपको कुछ ना कुछ और आपको रास्ता दिखाया जा रहा है। तो इस एनर्जी को आपको इम्पेशंस की एनर्जी को रिलीज़ करना है और चीज़ों को अच्छे से समझना है, क्योंकि ये इम्पेशंस की एनर्जी जो है, जो रेजिस्टेंस की एनर्जी है, आपको कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा बर्डन दे रही है। बहुत ज़्यादा आप you know ten of wands की एनर्जी बहुत ज़्यादा हैवी फील कर रहे हो, बहुत ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी फील कर रहे हो, या आपको ऐसा लग रहा है कि आप काम किए जा रहे हो, बहुत हार्ड वर्क कर रहे हो, लेकिन वो नहीं मिल रहा आपको जो आप डिजर्व करते हो, जो आपको मिलना चाहिए।
तो इस वजह से शायद काम इसलिए रुके हुए हैं, शायद Divine आपको दे रही है कहीं ना कहीं कुछ और करने के लिए बताया जा रहा है, या कुछ और आपको सेकंड कोई बैकअप प्लान पे काम करने की ज़रूरत है उसकी ग्रोथ के लिए, ताकि वो आपके, आपकी अटेंशन के लिए आपको शायद यहाँ पर रोका गया है इस काम में, जहाँ पर आप बहुत ज़्यादा हैवी फील कर रहे हो या आपको वो नहीं मिल पा रहा जो आप ढूंढ रहे हो या आप डिजर्व करते हो। टेम्परेंस है यहाँ पर, बहुत सारा बैलेंस बनाने की आपको ज़रूरत है, या बैलेंस कहीं ना कहीं एंजल से कनेक्शन है शायद आपका, वो आपको हील कर रही हैं, बैलेंस लेके आ रही हैं, बहुत ज़्यादा आइडियाज़ और क्लैरिटी भी दे रही हैं कि किस तरह से आप you know ये क्रिएट कर सकते हो आप कुछ ना कुछ जो आपको रास्ता दिखाया जा रहा है या आपको जो you know रास्ता दिखाया जा रहा है या इंट्यूटिवली कहीं ना कहीं आपको आ, ये बताया जा रहा है कि कुछ और, जैसे यहाँ पर कंप्लीटली क्लियरली मैसेज है बैकअप प्लान, यानी कि कुछ और आ, काम पर काम आ, <laughs> आपको स्टार्ट करना है, कोई और आपका कोई स्पिरिचुअल वो हो सकता है जिसके, जिसको आपको स्टार्ट करने की ज़रूरत है, कुछ सीखने की ज़रूरत है, हीलर हो सकते हो आप, शायद आपको पता ना हो इस बात का, तो कहीं ना कहीं आपको अपनी हीलिंग पावर से जुड़ने की ज़रूरत है, या फिर आपको इस, ये सिर्फ चीज़ें ट्रिगरिंग है, लेकिन काफ़ी सारी अदरवाइज आपको कहीं ना कहीं इमोशनल हीलिंग की ज़रूरत है। तो यहाँ पर एंजल्स आपसे कनेक्ट करने के लिए और आपको हील करने के लिए रेडी हैं, बस आपको ये ध्यान देना है कि हाँ, कि मुझे एक्चुअल में हीलिंग की ज़रूरत है। तो इस महीने में आप वो इम्पेशंस से निकलोगे और कहीं ना कहीं एंजल से कनेक्ट कर रहे हो और वो आपको हीलिंग दे रही हैं, नोइंगली और अननोइंगली। कई लोग जो है एंजल्स के साथ काम करते हैं और you know courses करते हैं या पर्पसली एंजल्स के साथ कनेक्ट होते हैं और हील करते हैं अपनी लाइफ को, या फिर कहीं ना कहीं आप किसी न किसी रूप में इन एंजल्स की एनर्जी के साथ कनेक्ट कर पा रहे हो, Divine के साथ कनेक्ट कर पा रहे हो, जो आप इस, इस सिचुएशन को हील कर पाओगे इस महीने में। तो चाहे बहुत ज़्यादा हैवी एनर्जी है, चाहे इम्पेशंस की एनर्जी है कि कोई ना कोई काम हो नहीं रहा है आपका, या जो आप चाहते हो आपको मिल नहीं रहा, वो सेटिस्फाई नहीं हो आप करियर प्लेस पर चीज़ों को लेकर। तो आपके लिए और इस महीने के लिए मैसेज देख लेते हैं, और बहुत खूबसूरत अगेन एंजल्स का ही मैसेज है आप लोगों के लिए। तो आप कहीं ना कहीं प्रोटेक्टेड हो। अगर आपको कोई और बैकअप प्लान पे काम करने की ज़रूरत है या आप सोच रहे हो, डर रहे हो, कॉन्फिडेंट नहीं हो, आपको एंजल्स की प्रोटेक्शन है, एंजल्स की हेल्प प्रोवाइडेड है। आप एंजल्स के साथ कनेक्ट करके आप पूछ सकते हो। अगर आपको किसी तरह की क्लैरिटी चाहिए, कॉन्फिडेंस चाहिए, किसी तरह की हीलिंग चाहिए, ब्लॉक से अनब्लॉक होना चाहते हो, इन ब्लॉकेजेस को ख़त्म करना चाहते हो, किसी तरह का बैलेंस क्रिएट करना चाहते हो जो आपको आगे बढ़ने नहीं दे रहा है, या कॉन्फिडेंस चाहते हो, तो यहाँ पर आप जो मांगोगे आपको एंजल्स ज़रूर हेल्प करेंगी, क्योंकि यहाँ पर दो एंजल्स के कार्ड हैं। स्ट्रांगली आपका एंजल्स के साथ बहुत गहरा कनेक्शन है या आप क्रिएट कर रहे हो राइट नाउ। तो चलते हैं नेक्स्ट मंथ की एनर्जी यहाँ पर है आपके लिए सिक्स मंथ। तो सिक्स मंथ से या तो आप किसी स्टक एनर्जी में, जैसे हम लोगों ने यहाँ पे भी देखा है, आ, आ, कोई ना कोई चीज़ें, सिचुएशंस, लोग आपको डरा रहे थे, या आपके अंदर का डर जो है आपको आगे नहीं आने दे रहा था, आप ही को ट्रिक कर रहा था, लेकिन आप लोगों को ये नॉलेज है। तो किसी के लिए किसी का बॉस हो सकता है कि वो आगे नहीं बढ़ने दे रहा आपको। सिक्स मंथ से आप बहुत ज़्यादा काम कर रहे हो, लेकिन ये ऐसे टेन ओ वन से you know बहुत ज़्यादा हार्ड वर्क किया सिक्स मंथ से, लेकिन कोई प्रोग्रेस नहीं देख पा रहे हो, कोई इनकम में इंक्रीज नहीं है, कोई प्रमोशन नहीं है, या फिर कोई फैमिली मेंबर होता है, you know relative, friend, जो आपकी प्रोग्रेस से जलता है, आपकी विजडम से, आपकी you know जो भी आप करते हो, आपकी ग्रोथ से, तो उस वजह से उसकी uh, कहीं तरह की जेलस और नेगेटिव एनर्जी आपको आगे नहीं बढ़ने दे रही है। ये किसी भी तरह की एनर्जी हो सकती है, या खुद के आपके फियर चीज़ों को लेकर, या खुद ब्लॉकेजेस मनी को लेकर कि कैसे होगा, कब होगा, you know होगा ये नहीं होगा, कर पाओगे या नहीं कर पाओगे, इस तरह की चीज़ें भी हमारी you know progress को रोकती हैं, ब्लॉक करती हैं। तो कहीं ना कहीं हाई प्रीस्टेस से मुझे ये पता है कि आप बहुत सारी नॉलेज गेन करना चाहते हो या कर रहे हो या कोर्सेज कर रहे हो, कहीं ना कहीं ये बैलेंस लाने की कोशिश कर रहे हो, और साथ में आपको लर्न करना <laughs> लर्न करना बहुत अच्छा लगता है, नई नई चीज़ें, इसलिए शायद लोग ऐसे <laughs> डराते हैं आपको। आ, ये हाई प्रीस्टेस ये भी है कि आपको पता भी है कि कौन है या क्यों है ऐसे, या किस तरह का डर या ब्लॉकेजेस हैं। हाई प्रीस्टेस बोलती नहीं है ज़्यादा, ऑब्जर्व करती है और अपनी इंट्यूशन, हाई इंट्यूशन की वजह से उसको पता सब होता है, चाहे वो बताए, एक्सप्रेस करे या ना करे। यहाँ पर एट ऑफ वॉन्ड्स जो है ये बता रही है कि आपको यहाँ से निकलने के, जब आप एक बार पता कर लेते हो ना, इवन यूनिवर्स भी इस चीज़ को आइडेंटिफाई कर लेता है कि आपको पता है इस चीज़ का और आप निकलना चाहते हो उसमें से, जो भी आपकी ये you know trickery energy है लोगों की या खुद की। तो यहाँ पर आपको बहुत सारी क्लैरिटी, बहुत सारे मैसेजेस रिसीव हो रहे हैं, जैसे कोई फ्रेंड आपकी हेल्प करता हो, कोई रिलेटिव, कोई ब्रदर सिस्टर, कोई भी पेरेंट्स आपकी हेल्प कर रही हैं आपको फ़ोन पे, यहाँ पे ये है मैसेजेस रिसीव करना आ, किसी न किसी तरह से, आ, या हो सकता है कि आप किसी एस्ट्रोलॉजर को कनेक्ट कनेक्ट कर रहे हो या टैरो रीडर को कनेक्ट कर रहे हो, उस वजह से आपको बहुत सारे मैसेजेस रिसीव हो रहे हैं, रिसीव होंगे कि किस तरह से आप इस ट्रिक वाली पोजीशन में से, स्टक वाली पोजीशन में से जो आप आगे नहीं बढ़ पा रहे हो, उसमें से कैसे निकल सकते हो। तो काफ़ी सारे सोल्यूशन आपके मिलेंगे। हो सकता है कि नेक्स्ट सिक्स मंथ में आप काफ़ी सारी ग्रोथ देख पाएँ, या इस सिचुएशन में आप पिछले छः महीने में फंसे हुए हो, छः महीने से जो आप प्रोग्रेस नहीं देख पा रहे हो किसी ना किसी रीज़न की वजह से। लेकिन नेक्स्ट मंथ में, क्योंकि यहाँ पे एंजल्स की आपको हेल्प मिल रही है, राइट right? आप रेजिस्टेंस से बाहर निकल रहे हो, एंजल्स की हेल्प से हील कर रहे हो, यहाँ पर है पहचान रहे हो अपने वीक साइड्स को या इन ट्रिक्स को जो भी है ये, और ब्लॉकेजेस को, और आपको बाहर निकलने के लिए भी राहत भी ज़रूर मिल रही है यहाँ पर। रेमेडीज़ भी ज़रूर आपको यहाँ पर मिल रही हैं, किसी ना किसी तरह की ऑनलाइन गाइडेंस हो सकती है। ये है आपके सेकंड मंथ के लिए और गाइडेंस और message ascending the mountain keep going forward यहाँ पर है रास्ते, जैसे मैंने बोला ना कि कोई ना कोई सोल्यूशंस आपको दिए जा रहे हैं यहाँ पर कि आप इन चैलेंजेस में से कैसे निकल सको। तो ये माउंटेन्स हैं जो चैलेंजेस हैं, लेकिन आपको रास्ता कहीं ना कहीं दिखाया जा रहा है कि कैसे आप इनमें से निकल सकते हो विच इज़ रियली गुड क्योंकि सबसे पहले ब्लॉक्ड एनर्जी ना हम लोगों को बहुत ज़्यादा स्ट्रेसफुल करती है स्ट्रेस देती है एंग्जाइटी देती है, हम लोग बहुत समय तो उसी में फंसे रहते हैं। बहुत मुश्किल से बाहर निकलते हैं और समझ पाते हैं कि क्या हो रहा है, उन ब्लॉकेजेस को आइडेंटिफाई करना और फिर उनके सोल्यूशन ढूँढने जब जाते हैं तो यूनिवर्स भी रेडी बैठा होता है, एंजल्स भी रेडी होते हैं आपके साथ कनेक्ट करने के, आपके लिए क्लैरिटी और आपके लिए इन चैलेंजेस के लिए आपको सोल्यूशन देने के लिए। तो वो ही यहाँ पे सिचुएशन आपके लिए बनी हुई है। तो थर्ड मंथ में देख लेते हैं पायल टू आप लोगों के लिए आ, क्या चल रहा है। जॉब, तो किसी न किसी तरह की जॉब आपको ऑफर आ सकती है जॉब की। आ, शायद आप रिक्वेस्ट कर रहे थे कि आप जिस जॉब में हो वो आपके लिए बहुत ज़्यादा सेटिस्फाइंग नहीं है, चाहे वो अबंडेंस की वजह से या आप इमोशनली या हैप्पी फील नहीं करते हो, you know content feel नहीं, सेटिस्फाई नहीं फील करते हो इस जॉब को, जिस वजह से आप शायद प्रेयर कर रहे हो, हेल्प मांग रहे हो, Divine से गाइडेंस मांग रहे हो, तो आपको यहाँ पर ज़रूर रास्ते दिखाए जाएंगे, आपके क्वेश्चंस का आंसर भी दिया जाएगा। तो चाहे वो आपको यहाँ पे जैसे बैकअप प्लान है का है मैसेज, तो कहीं ना कहीं शायद आप अपनी किसी भी तरह की क्रिएटिविटी से जुड़ रहे हो या स्पिरिचुअली किसी तरह के you know कोशिश कर रहे हो, स्पिरिचुअल पाथ को आप चुनना चुनना चाहते हो, जहाँ पर आप अपनी you know अपनी तरीके से you know काम कर सको, आपको किसी किसी के अंडर काम ना करना पड़े, आप ही अपने बॉस हो जहाँ पर आप अपनी मनपसंद का काम कर सके। और हो सकता है कि घर पे आप रहकर आप स्पिरिचुअल टीम से कनेक्टेड हो, घर पे रहकर आप कोई काम करना चाहते हो जो स्पिरिचुअल काम भी हो सकता है, लोगों को हील करने वाला काम भी हो सकता है, वो दिखा रहा है। तो आपकी प्रेयर्स यहाँ पे सुनी जा रही हैं और आपके, आपको रास्ता भी यहाँ पर दिखाया जा रहा है। अगेन यहाँ की तरह यहाँ पर भी रास्ता दिखाया जाएगा, आपको हेल्प दी जाएगी, आपको गाइडेंस दी जाएगी। यहाँ पर है एस ऑफ चैलिसेस जो अगेन न्यू बिगनिंग को दिखाता है। यहाँ पर आपकी बहुत ज़्यादा इंट्यूटिव पावर भी बहुत हाई हो रही है। वो ही यहाँ पर मेरे को थ्री ऑफ पेंटिकल्स में भी नज़र आ रहा है कि इस इंट्यूटिव पावर को you know connection guide guides के साथ अपने कनेक्शन, स्पिरिचुअल टीम के साथ, अपनी एंजल्स के साथ कनेक्शन आपका इतना हाई होगा कि आप बड़े अच्छे से उस साइंस को, आ, उन मैसेजेस को रिसीव कर पाओगे कि आपको पता होगा कि आपने करना क्या है एक्चुअल में। तो बहुत सारी क्लैरिटी और हीलिंग आपके करियर के लिए, करियर प्लेस पर जैसा आप चाहते हो या कोई ऐसी जॉब के लिए जो आप बहुत देर से चाहते थे, उसकी भी न्यू बिगनिंग यहाँ पर हो सकती है जो आपके लिए बहुत ज़्यादा इमोशनली सेटिस्फाई होगी। अगर आप प्रीवियसली सेटिस्फाई नहीं रहे हो किसी ना किसी रीज़न से अपनी जॉब के साथ, तो यहाँ पर ये जो भी आप न्यू बिगिनिंग करने वाले हो वो बहुत ज़्यादा सेटिस्फाइंग रहेंगी। या कईयों के लिए हीलिंग काम भी हो सकता है कि आप हीलर हो तो आप हीलिंग के लिए या लोगों के किसी ना किसी रूप में इंस्पायर कर रहे हो, हील कर रहे हो, ये वो भी हो सकता है जो बहुत सेटिस्फाइंग होगा आपके लिए। और क्या मैसेज है इस थर्ड मंथ के लिए आप लोगों के लिए? ग्रेट एडवेंचर। तो take a risk, risk venture forward, ये भी इसी को दिखाता है जो अब आपका दिल करेगा इस थर्ड मंथ में आप वो कर पाओगे। कोई भी आपको टेंशन नहीं होगी, कोई भी लोगों की ओपिनियंस की वो होनी होगी, कोई भी इस तरह का ऑब्स्टिकल नहीं होगा। आप जो करना चाहते हो शायद लॉन्ग टाइम से, वो आप जरूर कर पाओगे। तो उसके लिए आप अकेले ही फॉरवर्ड you know आगे बढ़ना, तो ये फ्लैग जो है ग्रीन फ्लैग, आगे बढ़ना, जो आप करना चाहते हो यहाँ पे न्यू बिगिनिंग या काफी देर से जो आपके ख्याल या आइडियाज आपको मिल रहे हैं उनके ऊपर यू नो फाइनली आप काम कर पाओगे, जो आपके लिए एक बहुत एक ग्रेट एडवेंचर से कम नहीं होगा। You know जैसे किसी की विश फुलफिल हो रही है जो बहुत सालों से चाहता था कि मेरा इस तरह से काम होना चाहिए, मुझे ये करना है, मुझे वो करना है, तो आखिर में वो उस चीज से कनेक्ट होने जा रहा है। तो ये थी आप लोगों के लिए रीडिंग पाइल टू। तो ये फर्स्ट मंथ जब भी आप इस रीडिंग को देख रहे हो, सेकंड मंथ, थ्री मंथ, ती, तीन महीने की करियर रीडिंग क्या है आप लोगों के लिए, करियर एनर्जी क्या रहेगी, वो हम लोगों ने यहाँ पर चेक किया है। तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें मेरे चैनल को और कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएँ कि आपको ये रीडिंग कैसी लगी है। Thank you, thank you, thank you so much for watching and have a beautiful day. Bye for now.
हाय pile three तो अगर आपने चूज़ किया है डोनेट कार्ड को या फिर आपने चूज़ किया है इस स्नोफ्लेक जैस्पर को तो देख लेते हैं आपकी रीडिंग। एक तो स्नोफ्लेक जैस्पर से ये मैसेज है कि काफ़ी ज़्यादा स्टक एनर्जी या डार्क स्ट्रेसफुल एनर्जी में रहे हो आप अपने करियर को लेकर। रीसेंट पास्ट में कुछ महीनों से आप ग्रोथ नहीं देख पाए हो, स्टक या जितना आप you know achieve करना चाहते थे उतना नहीं कर पाए हो, जिस वजह जिसने आपको बहुत ज़्यादा शायद स्ट्रेस में रखा है पिछले कुछ समय से। तो देख लेते हैं करियर में pile three आपकी क्या है एनर्जी आने वाले तीन महीने के लिए। ये तब से स्टार्ट हो जाएगी जब भी आप इस video को वॉच कर रहे हो। तो सबसे पहले मैसेज है आपके लिए, तीन मैसेज जो यहाँ पर हैं वो कहीं ना कहीं इम्पॉर्टेंट मैसेजेस हैं, जो है donate, baby baby step, baby steps और प्रॉस्पेरिटी। तो स्टार्ट करते हैं डोनेट से। यहाँ पर ये वैसे मैंने फर्स्ट महीने की निकाली है और ये सेकंड महीने की और ये थर्ड मंथ की आ, निकाली है रीडिंग एनर्जीज। तो ये इधर उधर भी <laughs> हो सकती है अकॉर्डिंग टू you know आपके एक्शन। तो देख लेते हैं डोनेट। यहाँ पर विक्टिम कार्ड, जैसे मैंने बोला इस क्रिस्टल की एनर्जी थी, डार्क एनर्जी, स्ट्रेसफुल एनर्जी। तो अगर आप विक्टिम मेंटालिटी में रहे हैं कि आपके अकॉर्डिंग नहीं हो पाए, एफर्ट्स आप बहुत करते रहे लेकिन कहीं ना कहीं आप एक ब्लॉक्ड एनर्जी में रहे, शायद वो आपकी मेंटली किसी स्ट्रेस से या लोगों की वजह से क्रिएट की हुई या लाइफ में और काफ़ी सारे इश्यूज हमारे चलते रहते हैं कॉन्टीन्यूसली, जिस वजह से भी हम लोगों की करियर एनर्जी अफेक्ट होती है। कई बार ये ब्लॉकेजेस हम लोग खुद भी क्रिएट करते हैं, आ, ये सोचकर कि कब होगा, कैसे होगा, मुझसे होगा या नहीं होगा। तो इस तरह की एनर्जी भी हमारे you know success को ब्लॉक करती है। तो कहीं ना कहीं अगर विक्टिम मेंटालिटी में रहे तो गुड बात ये है, अच्छी <laughs> बहुत अच्छी बात ये है कि आप डोनेट कर रहे हो, किसी ना किसी तरह आप डोनेशन में पार्टिसिपेट कर रहे हो, चाहे वो आप अपने नॉलेज को, विजडम को या अपने रिसोर्सेज को आप डोनेट कर रहे हो, हेल्प कर रहे हो, चिड़ियों को दाना डालना, एनिमल्स की you know जो स्ट्रे डॉग्स होते हैं, एनिमल्स होते हैं, स्ट्रे एनिमल्स, उनको कहीं ना कहीं आप फूड देते हो, या फिर आप पर्पसली जाके किसी जगह पर जाके डोनेट करके आते हो, या फिर ये लोगों के लिए भी हो सकता है कि आप कहीं ना कहीं हेल्प करते हो किसी ना किसी की। तो लेकिन वो जो डोनेशन है आपकी, आपको इस विक्टिम मेंटालिटी से, इस विक्टिम वाली सिचुएशन में से निकाल रही है, जहाँ पे आप ब्लॉक्ड हो और जहाँ पे आप सक्सेस या पॉजिटिव एनर्जी अपनी करियर प्लेस पे नहीं देख पा रहे हैं। यहाँ पे है नाइन ऑफ पेंटिकल सबसे पहले तो उस एरिया की आपकी हीलिंग है। तो अगर आप यहाँ पे है नेगेटिव यहाँ पे है लो वाइब्रेशन और यहाँ पे है हीलिंग हाई वाइब्रेशन यहाँ पे है कि स्ट्रेस फ्री हो जाना कि हाँ सब कुछ आ जा रहा है। फेथ कि सब कुछ हो रहा है, सब कुछ हो जाएगा, मुझे इतनी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। आपके जो वो विक्टिम वाली जो ब्लॉकेजेस वाली एनर्जी थी, उसको हीलिंग मिल रही है यहाँ पर आपकी डोनेशन की वजह से which is really good information की मैसेज कि आप डोनेट कर रहे हो और आपको फल भी मिल रहा है, यानी कि आपके वो, आप देख सकते हो कितनी रोशनी है, सन की एनर्जी है, हैप्पी एनर्जी है, अबंडेंस की एनर्जी है। आपके पास जितने रिसोर्सेज हैं, इस यहाँ पर है ना ब्लॉकेजेस में हम लोग वो भी इंजॉय करना भूल जाते हैं जो हमारे पास ऑलरेडी है। लेकिन यहाँ पे आप एटलीस्ट चाहे वो कम मात्रा में हो, आप यहाँ पे वो उसको इंजॉय कर रहे हो। पॉजिटिव उस वजह से आप जिस तरह से ही पॉजिटिव हुए हो हैप्पी एनर्जी में आए हो हाई वाइब्रेशन में आए हो, आप खुद की लाइफ तो इंजॉय कर ही रहे हो प्रेजेंट मोमेंट को, आप और भी अबंडेंस अपने लिए अट्रैक्ट कर रहे हो किसी न किसी रूप में। जब हम लोग इस वाइब्रेशन में होते हैं ना, बहुत अच्छे से हम लोग ईजिली अट्रैक्ट कर पाते हैं। यहाँ पर है आपके लिए Divine हेल्प यहाँ पर यह भी हो सकता है कि आप किसी गुरु से टीचर से मेंटोर से जुड़े हो। जैसे हम लोग कोई प्रॉब्लम आती है, हम लोग टैरो रीडर के पास या किसी के पास जाते हैं, किसी से गाइडेंस मांगते हैं तो शायद इस गाइडेंस की वजह से आपकी ज़िंदगी में आप ये चेंज लेके आ रहे हो। पर हो सकता है या किसी एस्ट्रोलॉजर ने टैरो रीडर ने आपको ये रेमेडी बताई डोनेट करने की, उस वजह से आप डोनेट कर पा रहे हो, अपने आप की हेल्प कर पा रहे हो इस महीने में, <laughs> जब भी आप देख रहे हो फ़र्स्ट मंथ की। या फिर मुझे ये भी लग रहा है कि कुछ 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 ना कुछ आप नया शुरू कर रहे हो you know changes लेके आने चाहते हो, इसमें से निकलना चाहते हो, या किसी अपने करियर पाथ को चेंज करना चाहते हो, या कुछ अपडेट करना चाहते हो, कुछ एडअप करना चाहते हो कि हाँ मुझे कुछ और भी करना है। तो यहाँ पे क्योंकि आपके पास बहुत ज़्यादा हाई वाइब्रेशन और अबंडेंस यहाँ पर है तो आपके पास मनी भी अवेलेबल है यहाँ पर कि आप नए कोर्सेज सीख पाओ। और यहाँ पर फेथ है और यहाँ पे फाइव नंबर के साथ चेंज भी है। तो देख लेते हैं आपके लिए इस आ, महीने के लिए क्या फाइनल मैसेज है। अननोन टेरिटरी तो आप कुछ जो गाइडेंस मिल रही है आपको या Divine और एंजल्स आपकी हेल्प कर रहे हैं चेंजेस लाने के लिए या आपको मैसेजेस रिसीव हो रहे हैं वो कहीं ना कहीं आपको एक अननोन टेरिटरी यानी कि कुछ नया शुरू करने के लिए आपको इंस्पायर कर रहे हैं, आपको गाइड कर रहे हैं, आपकी स्पिरिचुअल टीम आपकी विजडम को शेयर करने के लिए या कुछ और टैलेंट्स आपके पास गिफ्ट हो सकते हैं जिनको शेयर करने के लिए आप किसी शायद न्यू जर्नी पर उतर आए हैं या न्यू डायरेक्शन की तरफ जाने वाले हैं, जो चाहे आपके लिए अननोन हो, पर यहाँ पर क्योंकि ये डिवाइनली गाइडेड है इसलिए यहाँ पर आपको सक्सेस ज़रूर मिलेगी। तो यहाँ पर आपको पहुँचाने के लिए कि आपकी डायरेक्शन चेंज करें आप, और इस वजह से ही आपको शायद ये ब्लॉक्ड एनर्जी में रखा गया ताकि आप ध्यान दे सकें, you know attention दे सकें कि ये जर्नी भी आपके लिए अवेलेबल है। कईयों के लिए हीलिंग जर्नी हो सकती है, स्पिरिचुअल जर्नी हो सकती है, अपने पैशन, अपने किसी करियर पाथ के लिए डिफरेंट करियर पाथ जो आप इंजॉय कर सके, जो आप दिल से कर सके, वो हो सकता है आपके टैलेंट्स, गिफ्ट से रिलेटेड हो सकती है। यहाँ पर आप देख सकते हो आपकी स्पिरिचुअल टीम यहाँ पर एक्टिव है जो आपको साथ है, आपको गाइड कर रही है। अब चलते हैं नेक्स्ट यहाँ पर मंथ के लिए बेबी स्टेप्स। तो यहाँ पर है रिकग्नाइज करना, अपने आप की एबिलिटीज़ को रिकग्नाइज करना, क्योंकि इस न्यू जर्नी पे निकले हो तो आप अपने बारे में एक्सप्लोर करोगे, you know, हो मुझे ये भी आता है, मुझे ये भी पता है, या मुझे मैं ये भी कर सकता हूँ या कर सकती हूँ। तो उस वजह से आप अपनी सेल्फ वर्थ को पहचानना, रिकग्नाइज करना। सबसे पहले जो सक्सेसफुल लोग होते हैं, you know, एक बड़ी उस पे पहुँचते हैं, वहाँ पे अपने आप को पहले सेल्फ वर्थ को समझना, रिकग्नाइज करना ज़रूरी रहता है, इससे पहले कि लोग रिकग्नाइज करें आपके काम को, आपके स्किल्स को। तो यहाँ पर अगर आप नेम एंड फेम अपना चाहते हो, फेमस होना चाहते हो, सेलिब्रिटी बनना चाहते हो, कहीं ना कहीं से आप ये नहीं, ये जो ये फोकस में है, ये स्पॉटलाइट है, उसमें जाना चाहते हो, तो उसके लिए आपको पहले अपने आप के स्किल्स को, अपने पोटेंशियल को रिकग्नाइज करने की ज़रूरत है, और वो आप करोगे नेक्स्ट मंथ में। और उसके लिए आपको बेबी स्टेप लेने की ज़रूरत है। You know, छोटे छोटे बेबी स्टेप लीजिए इस चेयर की तरफ जाने के लिए। स्पॉटलाइट में जाना चाहते हो, नेम फेम पाना चाहते हो, तो उसके लिए आपको बेबी स्टेप लेने की ज़रूरत है। यहाँ पर टू ऑफ सोर्ड्स ये दिखा रही है कि अपने अगर आप दो करियर को लेकर आप क्लैश हो रहा है, या फिर डिसीजन को लेके कि मुझे ये करना है, ये नहीं करना है, यहाँ पर निकल पड़े हो लेकिन ये करना है, आगे बढ़ना है, ये नहीं बढ़ना है, या मुझे कैसे करना है, कैसे होगा, तो इस तरह के अगर आपके पास क्वेश्चन है तो यहाँ पर आपको divine guidance again the lover card से अवेलेबल है। अपनी एंजल से पूछिए, आपको गाइड मिलेगी और यहाँ पे आप चॉइस चूज भी कर पाओगे। आपको ये स्वॉर्ड्स मुझे ये भी दिखाती है कि क्लैरिटी, जब हम लोगों को क्लैरिटी मिलती जाती है अपने डिवाइन पाथ पर या डिवाइन की तरफ से, तो हम लोगों को ईजी हो जाता है, आ, हम लोग चूज़ कर सके एक सही रास्ते को अपने लिए। तो वो लवर्स यहाँ पर एंजल्स आपको सही रास्ते के साथ मिलाएंगी, आपको अलाइनमेंट में लेके आएंगी जो भी आपकी डेस्टिनी है।
तो फाइनल मैसेज देख लेते हैं आप लोगों के सेकंड मंथ के लिए। यहाँ पर है क्रॉसिंग ब्रिजेस। डेफिनेटली आपको अगर कुछ डिफिकल्टली लग रहा था या सिर्फ एक ब्रिज को ही आपको पार करना था, वो ब्रिज आप पार कर रहे हो। ये कोई आपके लिए साइकिल भी हो सकता है कि कोई कोई साइकिल आपको कंप्लीट करना था, काफ़ी देर से आप you know बहुत क्लोज खड़े थे उसको ब्रिज को पार करने के, लेकिन किसी वजह से रुके हुए थे या पूरी तरह से अपनी पोटेंशियल को पहचान नहीं पा रहे थे। लेकिन यहाँ पे ये आप देख सकते हैं यहाँ पे भी लाइट है उसके पास और यहाँ पर भी चेयर पे लाइट है, तो कुछ ना कुछ तो है आपके पास पोटेंशियल जिसको आपको दिखाना, जग जाहिर करना <laughs> जाहिर करना और यहाँ पर आ, वो ज़रूरी है जिसके साथ आप आगे बढ़ रहे हो। और ये पीछे मून, फुल मून दिखाता है मुझे कि आपको रिलीज़ करना और अपनी इंट्यूशन को सुनना और you know confidence और फेथ के साथ आगे बढ़ोगे आप नेक्स्ट मंथ में। तो यहाँ पर है न्यू जर्नी, यहाँ पर है कि बहुत क्लोज आ जाना अपनी डेस्टिनी के, आ, लेकिन कई बार हम लोग बिल्कुल क्लोज होकर अटक जाते हैं कहीं ना कहीं, लेकिन आप चूज़ करोगे आगे बढ़ना क्योंकि आपका फेथ और आपको अपने ऊपर फेथ और Divine के ऊपर फेथ आपका बढ़ जाएगा और क्लैरिटी भी मिलेगी आपको, आपको बेबी स्टेप्स के लिए क्लैरिटी भी दी जाएगी। लास्ट में है यहाँ पे प्रॉस्पेरिटी। तो अगर पास्ट में जहाँ पर से हम लोगों ने शुरू किया था, रिमेंबर कि आप वो नहीं कर पा रहे हो सक्सेस या अबंडेंस क्रिएट जो आपने सोचा या ड्रीम किया था या आप मेहनत कर रहे थे जिसके लिए, यहाँ पर है प्रॉस्पेरिटी की आप डेफिनेटली इस वजह से ग्रीफ जो भी पास्ट में हुआ उस वजह से शायद आप बहुत ज़्यादा हर्ट थे कि आपने इतनी एफर्ट डाली लेकिन आपको किसी ने रिकग्नाइज नहीं किया, आपको वो फ्रूट्स खाने को नहीं मिले जो आप डिज़र्व करते थे। तो यहाँ पर है जैसे कोई पास्ट में आपने कुछ शुरू किया था या जो आपका काम ऑलरेडी चल रहा था उसमें आपने बहुत सारी एफर्ट्स डाल रही थी उस वजह से, लेकिन यहाँ पर है कि मुझे हीलिंग हो रही है उसकी। आप सिर्फ फील करोगे लेकिन प्रॉस्पेरिटी का कार्ड आपको बता रहा है कि जो आपको पास्ट में आपकी ये एनर्जी रही है उसमें से आपको हीलिंग मिल रही है। सिक्स सिक्स ऑफ चैलिसेस भी again past memories, you know past में जाके सोचना हो मैं कितनी फ्रस्ट्रेटेड हो गई थी, कितनी स्ट्रेसफुल हो गई थी, आ, मुझे बिना बात के आ, मैंने ये सोचा नहीं, समझा नहीं, माइंडफुल नहीं हुई, फेथ नहीं रखा कि सब कुछ आ रहा है। तो कहीं ना कहीं हम लोग ऐसी थॉट्स में जाते हैं तो वो भी हमारी आ, ये ना ये वाली ग्रीफ की और six of chalice, six of cup की एनर्जी होती है। तो यहाँ पर है किंग ऑफ वांड्स जो आपको एक कॉन्फिडेंट, एक बहुत सारा you know अपने काम में कॉन्फिडेंट होना और साथ में एम्बिशियस होना फिर से, तो इस एनर्जी में से निकल के फिर से एम्बिशियस हो जाना और साथ में यहाँ पर इस बहुत सारे काम और ये कहीं के लिए क्योंकि ये ऑरेंज कलर you know एक कॉन्फिडेंस को दिखाता है, क्रिएटिविटी को दिखाता है, सोलर सेकंड चक्रा की एनर्जी है ये।
तो वो सेकंड चक्र, आप सैक्रल चक्र सैक्रल चक्र आपका हील हो रहा है, आप इंडिपेंडेंट होंगे, यहाँ पर आप अबंडेंस बहुत सारी प्रॉस्पेरिटी बहुत सारी क्रिएट कर सकते हो, बहुत सारा काम आपकी तरफ आ रहा है जिसकी शायद आप वेट कर रहे थे यहाँ पर। तो फाइनल कार्ड आप लोगों के लिए देखते हैं कि जो भी आपके रास्ते में आ रहा है उसको जर्नी को आपको सरेंडर करना है। और कईयों के लिए जॉब कॉल भी हो सकती है कि आप कहीं किसी दूसरी जगह पे मूव कर सकते हो। यहाँ पर आपको कंट्रोल रिलीज़ करना है। यहाँ पर है सिक्स ऑफ कप में, ग्रीफ में, you know सोचना, फिर उसी को एनर्जी भेजते रहना पास्ट को, और you know grief में रहना। तो यहाँ से आपको रिलीज़ करना है, रिलीज़ कंट्रोल रिलीज़ करना है। और जो भी आपके पाथ पे भेजा जा रहा है आपके लिए, चाहे वो बहुत सारा काम है या किसी जर्नी को आपको सरेंडर करना है, तो वो आपको यहाँ से सरेंडर करना, फेथ रखना कि आगे जो आपका फ्यूचर है वो ब्राइट ही होगा और सब कुछ पॉजिटिव होगा और बहुत सारी अबंडेंस जो है आपके लिए वेट कर रही है। इस बात का आपको you know faith रखना और आगे बढ़ना, जो भी यूनिवर्स आपको जहाँ पर भी गाइड कर रहा है आगे बढ़ने को बता रहा है। तो ये थी आप लोगों के लिए career reading. Thank you thank you thank you so much for watching pile three. Please like share subscribe जरूर करें मेरे चैनल को। कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि आपको ये रीडिंग कैसी लगी है। Thank you thank you thank you so much for watching and have a blissful day. Bye for now.